नमस्कार दोस्तों, हम कर रहे हैं STRENGTH OF MATERIAL जो सब्जेक्ट है। हमने इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का कुछ बेसिक देखा। अब हम किसी मटेरियल की क्या स्ट्रेंथ होती है दोस्तों, उसको देखने का प्रयास कर रहे हैं। और उसमें बड़ा ही महत्वपूर्ण टर्म है stress. Stress यानी दोस्तों किसी मटेरियल की क्या कैपेसिटी है कि आप उस पर अगर प्रेशर डालें तो वो झेल पाए दोस्तों। Stress is a internal resisting force per unit area और when limit area tends to zero तो जो हमें वैल्यू मिलती है वो stress की होती है दोस्तों। तो ये इंटरनल रेजिस्टिंग फोर्स है दोस्तों, एक्सटर्नल नहीं, ये इंटरनल रेजिस्टिंग फोर्स है। लोहे की अलग होगी, स्टील की अलग होगी, हमारी तो तुम्हारी अलग होगी, लकड़ी की अलग है। तो ये हर एक मटेरियल की अलग अलग stress झेलने की कैपेबिलिटी होती है। और stress भी दोस्तों एक tensor quantity है। टेंसर यानी कि ऐसी quantity जिसकी कई सारी डायरेक्शन होती है। वेक्टर की तो एक डायरेक्शन होती है, टेंसर की कई सारी डायरेक्शन होती है। तो stress is a tensor quantity और उसी को दोस्तों इस मैट्रिक्स फॉर्म में दिखाया गया है। आप देख रहे हैं थ्री बाई थ्री का मैट्रिक्स है, तीन रो और तीन कॉलम है इसमें, और यूनिट इसकी mega newton per metre square. Mega newton यानी फोर्स और मीटर स्क्वायर यानी area, force per unit area. मगर फोर्स जो है वो इंटरनल रेजिस्टिंग फोर्स है। हमसे पूछ रहा है the three-dimensional state of stress at a point is given by below. The shear stress on the X face in the Y direction at the same point is then equal to. दोस्तों सीधे सीधे अगर हम इसको इसमें कन्वर्ट करें तो ये है sigma X tau X Y tau X Z tau Y X tau Y और टाउ वाई जेड और फिर tau Z X tau Z Y और सिग्मा जेड। तो दोस्तों ये जो डायगोनल पे आप देख रहे हैं ये आपका normal stress है। Normal stress यानी कोई जैसे फेस है, कोई सरफेस है, उसके अलोंग द दोस्तों, उसके अलोंग द, जैसे ये एक अगर प्लेन है तो इससे जो बाहर निकलता हुआ या जो इसमें अंदर जाता हुआ stress है, आप इसको अगर दबाएँगे किसी चीज़ को या खींचेंगे तो वो जो stress डेवलप होगा वो होता है normal stress. और दोस्तों उसके अलोंग और उसके जो है वो जो ये जो प्लेन है इसके, इसके पैरेलल, इस प्लेन के पैरेलल यानी कि इस तरीके से अगर आप किसी खिसकाएँगे, जो आप पेज पलटते हैं, एक पेज के ऊपर दूसरा पेज जब आप कॉपी का पलटते हैं तो आप असल में सीयर लगाते हैं, ये वाले दोस्तों shear stress. अगर मैं आपको और दिखाऊं सही से, ये दोस्तों एक क्यूब एलिमेंट ले लिया मैंने और ये एक्स वाई जेड एक्सिस है या प्लेन है दोस्तों। तो ये है अलोंग दोस्तों, ये है सिग्मा जेड, जेड डायरेक्शन में तो सिग्मा जेड, ये है सिग्मा वाई, ये है सिग्मा एक्स। और दोस्तों जो ये पैरेलल टू द प्लेन यानी ये जो प्लेन हमारा आया है ऊपर वाला, इसके पैरेलल ये जो है ये Shear stress है दोस्तों, ये दोनों ही Shear stress है। ये भी Shear stress, ये भी Shear stress, ये भी Shear stress और ये भी Shear stress. इस जेड को आप sigma Z Z, sigma Y Y, sigma X X भी लिख सकते हैं। इसमें जो पहला जेड है वो है यानी ये जेड प्लेन पे लग रहा है, और दूसरा जेड है कि जो इसकी एक्सिस है लगने की वो जेड डायरेक्शन में है। वहीं दोस्तों जो बाकी के हैं उसमें हम क्या कर सकते हैं, ये जेड प्लेन है, ये एक्स प्लेन है, ये वाई प्लेन है, यानी कि ये जो है वो टाउ जेड प्लेन में लग रहा है, इसलिए पहला जेड, और दूसरा किस तरफ लग रहा है दोस्तों, ये इसकी डायरेक्शन देखें वाई वाई डायरेक्शन है, तो इसलिए जेड वाई है दोस्तों ये। और ये है टाउ जेड, जेड प्लेन पे है, पहला वाला जो है प्लेन को दिखाता है और दूसरा वाला डायरेक्शन को, और ये एक्स डायरेक्शन की तरफ है दोस्तों। वहीं इस प्रकार ये जो टाउ एक्स और इसकी जो डायरेक्शन है वो वाई की तरफ, ये टाउ एक्स इसकी डायरेक्शन है जेड की तरफ, ये दोस्तों टाउ वाई इसकी डायरेक्शन है जेड की तरफ, ये टाउ वाई इसकी डायरेक्शन है एक्स की तरफ। तो दोस्तों एक खास चीज जो है ये stress है, इसको एरिया से गुणा करेंगे तो फोर्स बन जाएगा, और जब मोमेंट लेंगे दोस्तों हर एक का एक्स वाई जेड के अलोंग, तो आपको एक बड़ा बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। टाउ एक्स वाई और टाउ वाई एक्स ये बराबर होता है, यानी ये इधर वाले जैसे ये वाला टाउ जेड वाई और टाउ वाई जेड बराबर है, टाउ जेड एक्स और टाउ एक्स जेड बराबर है, टाउ एक्स वाई और टाउ वाई एक्स बराबर है। ठीक है दोस्तों, ये जैसे यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ये 10 और 10 बराबर है टाउ एक्स वाई और टाउ वाई एक्स, या फिर आप कह सकते हैं टाउ वाई जेड और टाउ जेड वाई भी बराबर हैं और टाउ जेड एक्स और टाउ एक्स जेड भी बराबर है। यानी दोस्तों छह इंडिपेंडेंट आपको मिले हैं, एक तो ये डायगोनल वाले तीन नॉर्मल stress और आपको तीन ही मिले हैं Shear stress, तीन नॉर्मल stress मिले हैं और तीन, चाहे आप टाउ एक्स वाई कह लें, टाउ वाई जेड कह लें या टाउ जेड एक्स कह लें, ये बाकी तीन के बराबर है, तो सिक्स इंडिपेंडेंट आपको stress के कंपोनेंट मिले हैं, तीन नॉर्मल stress और तीन Shear stress. ये दोस्तों टाउ एक्स वाई था और ये माइनस दस और माइनस दस टाउ एक्स जेड और टाउ जेड एक्स है दोस्तों। और ये वाला बीस और बीस क्या है, टाउ वाई जेड और ये वाला टाउ वाई जेड है, टाउ जेड वाई, ये बराबर होते हैं दोस्तों, तो इंडिपेंडेंट नहीं है ये। और हमसे पूछ रहा है the shear stress on the X face, X face हमारा ये है, X face कहो या प्लेन कहो, X face ये है, और दोस्तों इन द Y direction, यानी ये टाउ एक्स वाई पूछ रहा है, ये वाई डायरेक्शन है ना, ये देखिए X फेस यानी टाउ एक्स और वाई डायरेक्शन में ये वाला tau X Y, tau X Y यानी ये दस वाला पूछ रहा है दोस्तों, और टाउ एक्स वाई और टाउ, टाउ वाई एक्स बराबर है, यानी इसका उत्तर है दोस्तों दस mega newton per metre square. आशा करते हैं आपको मजा आया होगा। Stress is a tensor quantity. धन्यवाद।